मैं डाउट लूँगा डेफिनेटली आप सभी बच्चों का डाउट लूँगा मैं जा नहीं रहा भी कहीं और पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं सर जो के अंदर हमने देखा था सबसे पहले डेफिनेशन डेफिनेशन में कहा गया था सर अगर आप कैपिटल एसेट्स को ट्रांसफर करोगे तभी कैपिटल ग slaves को रहोगे आप वर्ड था capital assets, सबसे अब इसकी बात बात करते हैं sir, capital assets क्या था, capital assets हमारा कोई भी property capital assets होता है sir, अब बात आ जाते है sir, commercial या फिर आपका personal, commercial में तो सब personal की बात करें, तो personal में movable नहीं आता sir, capital assets में, लेकिन कुछ exception है, जहां पे movable assets आ जाते हैं, jewelry, आपका painting, drawing, arts, sculpture, ये सारी च के बात, sir, capital assets कितने तरीके के होते हैं, capital assets दो तरीके के थे, एक था हमारा long term, एक था हमारा short term, sir, long term, long term में define अलग-अलग है, simple सी बात है, कि आपका 24, 12, 24 और 36, shares वगरा के लिए 12 महिने हैं, और building property के लिए 24 महिने, मैं बहुत conclude करके बोल रहा हूं, बाकि मैंने पहले पूरा के कई बार ऐसा होता है, कि कुछ assets को जब हम बेचते हैं, तो वो assets विका हुआ, मतलब जब transfer होता है, तो उसे नहीं माना जाता, जैसे family में property वगरे का बटवारा हो गया, तो वो transfer नहीं माना जाएगा, भले ही property बटवारा क्यों नहीं हो रहा, इसके बाद, sir, capital gain का mode क्या जैसे listed equity share, जैसे debenture, जैसे depreciable assets, इसके उपर indexation नहीं होगा, और cost of improvement की भी हमने बात करी थी, तो इस तरीके से हमने basic basic चीजे करा था, अब सबसे main जो theory का part है, जो आपको हमेज़ा tips पर पता होना चाहिए था, वो था exemption, जो था section 54, sir, section 54 क्या कहता है, कि अगर आप individual या HUF हो, और आपने एक घर बेचा है, residential घर बेचा है, और बदले में अगर आप घर खरीते हो, तो exemption मिलेगा, घर दो ही खरी सकते हो, और दो करोड से उपर का भी नहीं होना चाहिए, और जो घर बेचा है, वो long term होना चाहिए, दो साल पहले या एक साल पहले खरीद लीजिए, या द दो साल बाद खरीदी है, बनवाने के लिए तीन साल है, अगला था agriculture land, sir agriculture land में क्या था, आपको बेचना कौन सा agriculture land है, कौन सा agriculture land बेचना है, ruler या urban, urban, ruler वाला तो capital assets के definition में आता ही नहीं है, urban वाला बेचते हो, खरीदो, कौन सा, खरीदना कौन सा, मर्जी है, तो आप अगर agriculture agriculture land बेच के agriculture खरीदते हो, तो आपको exemption मिल जाएगा, sir, हाँ, जो आपने जमीन बेचा agriculture का, उस पे आपको दो साल तक आपके आप या आपके parents खेती करे हुए होने चाहिए, या अगरिकल्चर activity किया हुआ होना चाहिए, तभी वो valid होगा, इसके बाद 54 EC देखा था, EC क्या थ पांस साल तक आपको इसको बेचना नहीं है, lock-in period है, और 50 लाक maximum investment कर सकते हो, sir, और 6 महीने के अंदर अंदर करना है, 54 EEB बिल्कुल same था, बस वहाँ पे government जो notify करेगा, उस assets में आपको investment करना है, और वहाँ 3 साल का दे रखा है time period, इसके बाद आया, sir, 54 D, compulsory acquisition by the government, कई बार factory जहां आप कर रहे हो, वो industry, सरकार को वहाँ कोई काम करना है, metro बनाना है, airport बनाना है, road बनाना है, कुछ भी बनाना है, x, y, z, तो आपकी जमीन को, आपके factory को government हटा देगी, तो यानि government आपको compensation देगी, तो that is also sale consideration, ऐसा situation में आप और कहीं भी land and building factory के लिए खरी देगे, तो आपको exemption मिल जाएगा, लेकिन उस factory पे भी आपको कम से कम, दो साल तक factory का activity होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आज लिया और कल government ने कर लिया, तो यह नहीं चलेगा, इससे same मिलता जुलता, 54 जैसे ही D खतम होता है, 54 क्या था, G, 54 G में क्या था, आप शहर से बेच दीजिए जमीन, और कहां चले जाएए आप, गाओं, यानि रूरल एरिये में चले जाएए, तो आपको exemption मिलेगा, यहाँ plant and machinery भी covered हो जाता है, ऐसी था, 54 G, A, यहाँ पे आप कहीं सभी बेचिए, मतलब नहीं, फैक्टरी बेचना है, और चले जाएए, ऐसी Z में, तो आपको exemption मिलेगा, यहाँ पे exemption जो है, वो purpose net basis पे मिलेगा, सेम ऐसे था हमारा 54 GB, जिसके अंदर बताया गया, कि जो government notified equity करेगी, जैसे power generation वगरे में, वहाँ पे exemption मिल जाएगा, अब आगे चलते हैं सर, कुछ special cases करा था हमने, जैसे हमने किया था, कि insurance company से आग लग जाता अगर property में, तो उस property के अंदर आपका जिस दिन property में आग लगा है, उसी दिन के हिसाब से calculation करना होगा, ऐसा नहीं है कि आप calculation किसी जिस दिन पैसे मिले है, उस दिन से करना है, फिर था आपका conversion stock, जिस दिन आपका stock convert हुआ है, वो लेंगे, market value जिस दिन conversion हो रहा है, वो लेंगे, government compulsory acquisition करता है, तब अगर government ने आपके जमीन को compulsory ले लिया है, तो उस situation में, जिस दिन first compensation आपको मिलेगा, उसी दिन सारा capital gain देना होगा, अगर आप compensation से खुश नहीं है, तो आप appeal कर सकते हैं, और dispute के case में जब भी फैसला आएगा, तो cost of acquisition आपको लेने नहीं दिया जाएगा, हाँ, जो nature है, वो ही nature माना जाएगा, अगर interest मिलता है, तो वो interest आपका other source के अंदर taxable हो जाता है, with the 50% deduction के साथ, इसके बाद था admission और dissolution के उपर, तो यह basic basic point कर लिए, बाकि जो special case है न, अभी तक मैंने देखा special case पे questions बहुत rare पूछे जाते हैं, exemption, मैं देखो, अगर house property की बात करूँ, तो मै बच्चों को बोलता है, बहिया तुम्हे कुछ आता हो, ने आता हो, 24B आना चाहिए, जिसको 24B आता है, question कर जाएगा, अब capital gain में कुछ आता हो, चाहे ना आता हो, exemption जरूर आना चाहिए आपको, और exemption की बहुत लंबी चोड़ी list नहीं, आप revision करने बैठोगे, तो hardly अगर आ advice कर सकते हो, अब हम कुछ question practice करेंगे, पहले थोड़े असान-सान से question देख लेंगे, लेकिन exam में आये होंगे, असान हो चाहे मुश्किल, फिर उसके बाद हम अलग से देखेंगे, sir, capital gain में कितने classes, देखो, आज मैं question जब मैं कर रहा हूं, और वो question मैं कर रहा हूं, जो exam में आ चुका है, तो इसका मतलब capital gain 90% खतम हो चुका है, इसके अलाबा और भी कुछ है, जैसे कि जो theory है, main, जो कि इस बार exam में आने के chances बनते हैं, stamp duty valuation officer का एक case है, उसके उपर question आ सकता है, जिसके उपर हम बात करेंगे, ठीक है न, तो पहले तो सबसे simple सी बात है, हम आज कुछ question try करते हैं, यहां तक हमारा clear हो गया था, हमने bond वगेरा का भी देख लिया था सर, किस तरीके से होगा, कुछ special cases भी हमने देख लिया थे, और cost of accusation, जो कि already done हो चुका है, तो मैं ज्यादा time नहीं लूँगा, हाँ, जो बच्चे नहीं जुड़े हैं, क्योंकि 2-3 दिन में ब इस बात को लेकर है, चिन्तित है भई, क्यों चिन्ता मैं है सर बच्चे, बच्चे इस बात को लेकर डरे हुए है, क्या सर सलेवस होगा कैसे, उनके लिए, या फिर हम पढ़े कैसे, उनकी चिन्ता यह है क्या सर हम पढ़े कैसे, तो पढ़ने के लिए कौन सा चप्टर आप को पहले pick करना चाहिए देखिए कई बार क्या होता है कि आपके भले ही 20 चेप्टर हो लेकिन बड़े चेप्टर आपने पहले उठा लिया और उसमें लगा दिये 5 मेने बाद पेपर है तीन चेप्टर में आपने लगा दिये 4 मेने तो बाकी के आपके 17 चेप्टर देखके घवराट में वैसे जो 3 की है वो भी भूल जाओ गया कि भी आभी 17 रह रह रहा है यार तीन मेने में तो कुछ किया ही नहीं हमने तो उसी accordingly मैंने बताया कि सबसे पहले आप करिये basic concept जो की जरूरी है करना नंबर 2 पे residential status easy chapter है बस थोड़े बहुत calculation है नंबर 3 पे मैंने salary जरूर कराया आपको बट मैं बच्चो को recommendate करूँगा कि salary मत करिये उससे बहतर है कि आप क्या करिये house property क्योंकि house property करोगे 3 chapter हो जाएंगे आपके फिर आप salary मत हाथ लगाओ फिर लगाओ capital gain पे क्योंकि इसमें भी आपने observe किया होगा हलाकि यह बहुत बड़ा chapter है मैं salary से बड़ा chapter इसको मानता हूँ लेकिन आपके exam के point of view से इतना बड़ा नहीं है यह तो फिर capital gain करो फिर capital gain और HP करने से पहले साथ के साथ आप deduction भी करिये deduction मैंने पूरा नहीं कराया है लेकिन deduction उतना जरूर कराया है जो question में बीच-बीच में परिशान करता है वो परिशानी ना हो उसकी वज़े से last में आप salary उठाईए और salary के बाद फिर PGBP और other chapter करेंगे हम जो भी है तो capital gain almost done है लेकिन मुझे कुछ कम से कम हर एक chapter का मेरा target रहता है minimum से minimum 10 कुशन तो हाथ से कर ले ताकि आपको अभी एक confidence आजए हाँ भाई हो रहा है करने का pattern पता चल जाए कुशन की language से आप अच्छे तरीक से बागे आप तो 10 के बदले 20 करिए अपने आप पैट के तो उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है तो चलिए सर एक कुशन देखते है सर कुशन क्या कहता है आपके किताब में है किताब छोड़ी है सामने दिख रहा है भी तो किताब की बात ही नहीं है दो हजार आठ है सोल में कुशन आया हुआ है नाव क्लियर वह इस नॉट क्लियर बच्चे कह रहे थे वीडियो बलर सभाई वीडियो बलर आ रही है कोई बात ने एक बाद रीफ्रेस कर देते हैं और अपने पास से भी कर लिजेगा मैंने कर दिया रीफ्रेस चलिए कुशन पढ़ ले देखिए इसको नीचे कर लेते हैं कुछ बच्चों को विज्वल नहीं होगा भाई पूछूंगा आपसे जिस बच्चे से पूछूंगा वह जवाब देगा जो जितने बच्चे ऑफलाइन बैठे है कि कौन सा एक्जेम्शन लगने वाला है इसमें ठीक बच्चों को मैंने बोला भाई अभी कुशन करेंगे अभी मैं हेंड्रेज ओफ कर रहा हूं अभी नहीं थोड़ी देर बाद सारी मैंने बोला क्लास के बाद अपनी सारी जितने भी डाउट है वो पूछ लीजेगा आप कहता है Mr. X पर्चेज हाउस प्रॉपर्टी और इस The Fair Market Value of Property एपरेल 2001 सर क्योंकि 2000 में खरीदा था इसलिए Fair Market Value दे दिया 16 लाग रुपए He spent उसने कुछ additional खर्चे करें improvement पे 2004 में and sold 15 November 2021 के अंदर 55,70,000 का बेच दिया 55,70,000 Expense incurred on transfer यह दे रखाया आपको He purchased another house 25 March 2022 में 5 लाख रुपए का बेच दिया Compute taxable income capital सर यह 10 नमबर का सवाल आया है और जिस बच्चे को आता है ना कि देखो जिसको नहीं आता है ना इस सवाल को करेगा ही नहीं और जिसको अगर कर रखा है practice तो वो कहेगा कि 10 नमबर के level का सवाल नहीं है ठीक है ना जिसको आता है सारे provision तो सर इसको देखे करने में इसलिए मैंने कहा कि से पहले कर लीजी attempt तो सही रहेगा अब आप सबको पता चल रहा है बस मैं practice के लिए और कुछ एक्जाम में पूछे जाने वाले सवाल और मैं फिलहाल लूँगा सारे property वाले फिर लेंगे shares वाले कुछ बच्चे अगर कहें होंगे के sir shares वाले तो आपने एक भी नहीं बता है depreciable assets एक भी नहीं बता है सारे question होंगे सारे variety के question करेंगे लेकिन step by step तो चलिए sir सबसे पहले क्या लिखेंगे sale consideration sir sale consideration कितने का है 55 lakh less selling expense अब देखें यहाँ पर कुछ बच्चे है न मिरसे पूछतें sir transfer expense लिखें या selling expense लिखें मर जी है sir selling expense लिखें या transfer expense लिखें यहाँ net sale consideration पांच लाक ऐसे कैसे यह 55 lakh है 55 lakh है यह ठीक है cost of accusation sir सवाल में दे रखा है cost of accusation की बात करे तो कहता है sir 1350 का खरीदा लेकिन FMB लेंगे न यह तो 2000 में खरीदा है तो अगर 2000 में खरीदा है तो ऐसे situation में एक सेकेंट चलिए sir अभी थोड़ा सा मुझे एक call hello ठीक है sir ठीक है ठीक है ठीक है कोई बात नहीं अभी मैं यहाँ पर अविलिवाद देखो मैं बता रहा था के October 2000 में इसने खरीदा तो 2000 में इंडेक्सेशन नहीं था sir तो जब 2000 में नहीं है तो क्या लेते FMB और FMB कितने का दे रखा था 16 लाग तो यहाँ पर आएगा sir 16 लाग और इस टाइम का तो अब तक तो आपको याद हो गया होगा 100 होता है और क्योंकि इसने बेचा है देखो ऐसा ही question exam का ही है मैं क्या बोलूँगा अगर मैं बोलू ऐसा ही question आएगा तो कोई फायदा नहीं है और इस तरीके से इंडेक्सेशन होगा तो कुछ बच्चे याद करने में अपना वक्त नहीं कवा देना cost of improvement sir improvement का amount क्या था sir एक एक सट सास सो तरतालेस मैं एक चीज बता दूं कुछ बच्चों के पास हो सकता है कि पुराना study material अगर ढूंडते हैं तो मिलता है तो ये थोड़े सा amount हमने change किये बाकि concept यह ही है divided by sir कब improvement किया है sir आप 2004 में तो 45 का concept लगेगा 113 और into 317 बताईए इसका पहले का क्या है 50 000 और इसका 700 भाई देख देख के मत बताना चलिए बताईए 33 एक सो एक सट ये हमारा L T C G L T C G क्या है long term capital gain ये हमारा long term capital gain है पहले यहां तक देखिए किसी को दिक्कत है तो बताईए बच्चे बता रहे है cost of acquisition 50 लाक है आप लोग ने 55 लाक हाँ ठीक है पचास लाक ही तो बताईए हाँ ठीक है ठीक है ठीक है बच्चे कह रहे है L T C G Nill आएगा अब यहां पे मिलेगा less exemption सर पहले बताईए exemption यहां मिलेगा या नहीं मिलेगा अब मिलेगा तो क्यों मिलेगा क्योंकि इसने कौन सा घर खरीदा है नए वाला हाँस खरीद लिया है क्या दो साल के अंदर खरीदा है कहता है कि इसने मार्च 2022 के अंदर ही purchase another house कितने का 5 लाक का तो वैसे तो यह 5 लाक के लिए eligible exemption के लिए लेकिन इसका capital यह नहीं नहीं है 5 लाक का तो इसका मतलब सर यह सिर्फ इतना ही exemption लेगा और यह आ जाएगा हमारा नेल और सर जो यह 54 का exemption लिया है न इसने इसके लिए note देना आपको जरूरी है आपको यकीन नहीं हो रहा दस नंबर का ऐसा सवाल हो सकता है तो बच्चे अगर इतना करेंगे तो वाक्य दस नंबर नहीं मिलेंगे आपको इसके लिए note देना पड़ेगा कि एस पर section 54 यह एस पर income tax act section 54 if any SSC sold any residential house property और purchase any another residential house property then exemption will be available for the SSC under section 54 बस यह थोड़ी बहुत बात है और मैंने कोसिस किया है के 10-year के अंदर star भी बना दिया और note आप आप as it is पढ़के लिख सकते हैं और अपनी language में भी लिख सकते हैं आसा नहीं भईया के भईया जो किताम में लिखा है क्यूं 113 चार और पांच का था तो चार पांच का देखिए दूसरे नंबर का सवाल है तो दूसरे नंबर पे तो 113 है तो इसलिए तो आएगा 113 किसी का कोई doubt बच्चे कह रहे हैं सर exemption कैसे लगा simple सी बात है सर exemption लगने का था कि आज ने घर बेचके घर खरीदा है तो घर खरीदेगा तो exemption मिलेगा section 54 का सरिफ only section 54 है गलती से आपका हाथ फिसल गया नहीं आपे 54 A, B, C कुछ लिख दिया 0 marks है आपके ध्यान रखना जिसको section याद ना हो exam में सरिफ लिखिया exemption बात खतम वहाँ पर जैसे 54 B कर दिया या 54 E, C कुछ भी कर दिया आपने गलती से खतम आपका answer ही खतम हो गया फिर तो section गलत हो जाएगा तो marks नहीं मिलेगा section नहीं लिखोगे तो थोड़े cutting है मिलेंगे जरूर लेखें ठीक है